KVS Admissions 2022 केंद्रीय विद्यालय क्लास वन में एडमिशन के लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट दो दिन आगे बढ़ी। ये है वजह केंद्रीय विद्यालय एडमिशन्स 2022 केंद्रीय विद्यालय क्लास वन में एडमिशन के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख दो दिन आगे बढ़ा दी गई है। जानिए क्या है वजह। Kendriya Vidyalaya class one admissions last date extended. Kendriya Vidyalaya Sangathan केंद्रीय विद्यालय संगठन ने क्लास वन में एडमिशन के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख दो दिन और आगे बढ़ी दी है। ऐसा दिल्ली हाईकोर्ट दिल्ली हाईकोर्ट में चल रही सुनवाई के कारण हुआ है। अब केंद्रीय विद्यालय क्लास वन के लिए registration KVS class one registrations 11 अप्रैल 2022 तक कराए जा सकते हैं। वे अभिभावक जो अपने बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन KVS Admission 2022 कराना चाहते हों, वे KVS की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए केंद्रीय विद्यालय संगठन की आधिकारिक वेबसाइट का पता है kvsonlineadmission.kvs.gov.in। इस वजह से आगे बढ़ाई गई लास्ट डेट। दिल्ली हाईकोर्ट में केंद्रीय विद्यालयों में एडमिशन के लिए न्यूनतम आयु सीमा छह वर्ष कर देने के खिलाफ दायर याचिका पर सुनवाई के कारण ये फैसला लिया गया। दिल्ली हाईकोर्ट ने KVS संगठन से कहा कि वे चाहें तो अगली सुनवाई जो कि दो दिन बाद होगी, तक के लिए आवेदन की अंतिम तारीख आगे बढ़ा दें और ऐसा ही किया गया। पहले भी बढ़ चुकी है तारीख। बता दें कि पहले भी रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट 21 मार्च से बढ़ाकर 11 अप्रैल की गई थी। केंद्र की तरफ से इस मामले में दलील देते हुए सॉलिसिटर जनरल चेतन शर्मा ने आग्रह किया कि कोर्ट इस मामले में हस्तक्षेप न करे क्योंकि इस आदेश का प्रभाव पूरे देश पर पड़ेगा। 21 राज्य इसे लागू कर चुके हैं और ये स्कूल केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए हैं जिनका ट्रांसफर होता रहता है। उन्होंने ये भी कहा कि नई शिक्षा नीति लागू करने वाला kv पहला संस्थान है। कक्षा एक में एडमिशन की उम्र फिर से पाँच साल करना ठीक नहीं है।